Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखण्ड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आप सभी को एक इंपॉर्टेंट क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है। ये क्लास डेली सुबह 10 बजे आप सभी को प्रोवाइड कराई जाती है, जिसमें 50 क्वेश्चन का एक इंपॉर्टेंट सेट आप सभी को दिया जा रहा है, जो कि आपके आगामी उत्तराखण्ड पुलिस के एग्ज़ाम के साथ साथ अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आप सभी लोग हमारे इस सेट में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के सेट को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, आवेदन पत्र की शुरुआत सबसे ऊपर किस तरह से की जाती है? तो देखिए, आवेदन पत्र की शुरुआत सबसे ऊपर की जाती है बाएं तरफ से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, हाँ आप आइए किस प्रकार का वाक्य है? तो देखिए, हाँ आप आइए ये वाक्य है स्वीकृति बोधक वाक्य। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, जांचकर्ता कौन सा शब्द है? तो जांचकर्ता ये एक संकर शब्द है। दो शब्दों के योग से बना जो शब्द होता है इसे कहा जाता है संकर शब्द। तो ये एक संकर शब्द है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो शुद्ध वर्तनी आपकी यहाँ पे क्या हो जाएगी? द्वंद्व, यानी कि द्वंद्व। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? तो देखिए, कौन सा ऐसा शब्द है जिसकी रचना प्रत्यय से हुई है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका भगोड़ा। भगोड़ा जो शब्द है इसकी रचना प्रत्यय से हुई है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तनु का पर्यायवाची शब्द है। तनु का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? कलेवर। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है, सौ गुना तेज शब्द में कौन सा विशेषण है? तो देखिए, सौ गुना तेज इस शब्द में बताना है कि कौन सा विशेषण है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आवृत्ति बोधक संख्यावाचक विशेषण। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उपमान का विलोम शब्द है। तो उपमान जो है इसका विलोम शब्द क्या होता है? उपमान का विलोम शब्द होता है उपमेय। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ढपोर शंख का अर्थ है। ढपोर शंख इसका अर्थ हो जाएगा बेवकूफ़। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। तो देखिए वाक्य का शुद्ध रूप का चयन कर लेना है। अनेक में भारत, भारत में अनेक जाति हैं, भारत में अनेकों जाति हैं, भारत में अनेक जातियां हैं, भारत में अनेकों जातियां हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे शुद्ध रूप? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, भारत में अनेक जातियां हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा वर्ल्ड संबंधी पद नहीं है? तो देखिए निम्न में से कौन सा वर्ल्ड संबंधी पद नहीं है? वर्ल्ड संबंधी पद नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? स्लाइड शो, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा माउस जैसा कार्य करता है? तो देखिए माउस जैसा कार्य करता है ट्रैक बॉल, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क डैश के द्वारा होता है। तो देखिए कंप्यूटर और मानव का जो संपर्क है ये इनपुट आउटपुट के द्वारा होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, हाल ही में सीआरपीएफ ने अपना तिरासीवां स्थापना दिवस कब मनाया? तो देखिए सीआरपीएफ ने अपना तिरासीवां स्थापना दिवस मनाया था कब? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 27 जुलाई को। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न वैसे विषम मात्रिक छंद है। तो देखिए विषम मात्रिक छंद बताना है, इनमें से कौन सा हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है देखिए यहाँ पे कुंडलियां और छप्पई दोनों हैं, तो ए और बी दोनों, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि गिफ्ट कोड को आप सभी को हिंदी की अलग से क्लास भी डिटेल प्रोवाइड की जा रही है शाम पाँच बजे, आप शाम पाँच बजे वाले हिंदी की क्लास जरूर ज्वाइन कीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके आगामी सभी उत्तराखंड एग्जाम के लिए, तो आप एक बार ज्वाइन जरूर कर लीजिए उस क्लास को। अगला है आपका, यदि गिफ्ट का कोड एच एच जी एस है तो वाटर का कोड क्या होगा? तो वाटर का जो कोड हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? X Z U D S. अगला क्वेश्चन देखेंगे, तीन अलार्म क्रमशः दस, पंद्रह, तीस मिनट के अंतराल पर बजते हैं। यदि वे एक साथ सुबह नौ बजे पर बजे, नौ पर बजे, सुबह नौ बजे बजे, तो फिर कितने बजे ये बजेंगे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फिर वो एक साथ बजेंगे सुबह साढ़े नौ बजे। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रस्तावना निष्कर्ष। अब देखिए क्वेश्चन मार्क जहाँ पे दिया है वहाँ पर क्या आएगा ये बताना है, कौन सा जोड़ा आ जाएगा। इसका करेक्ट आंसर है देखिए अभिवादन अलविदा, प्रस्तावना निष्कर्ष अभिवादन अलविदा आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 2024 में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा। तो वर्ष 2024 में जो ओलंपिक खेल होंगे इनका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? पेरिस में।
ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है? राधा मोहन कप इसका संबंध है पोलो से। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्पादक माल को यह कहा जाता है। तो देखिए उत्पादक जो माल होता है इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है पूंजीगत माल। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बुक्सा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? तो देखिए बुक्सा टाइगर रिजर्व ये है आपके कहाँ पर? पश्चिम बंगाल राज्य में। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से राजस्थान के किस शासक को प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर शांति सम्मेलन के लिए पूर्ण सत्ता युक्त महादूत बनाया गया था? तो देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाराजा गंगा सिंह को। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, महाराजा गंगा सिंह को क्या बनाया गया था? प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर शांति सम्मेलन के लिए पूर्ण सत्ता युक्त महादूत बनाया गया था। और ये राजस्थान के शासक हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, महाराजा गंगा सिंह। अगला क्वेश्चन देखें, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांतिकाल किस अवधि को कहा जाता है? तो देखिए भारतीय राजनीति का शांतिकाल कहा जाता है किस अवधि को? प्रथम विश्व युद्ध का जो काल है इस अवधि को। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी अर्थव्यवस्था में निम्न में से कौन सा ऐसा कार्य है जो केंद्रीय बैंक के कार्यों में शामिल नहीं है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा सरकारी खर्च पर नियंत्रण। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आप सभी को सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग इस सेशन को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि देखिए इंटरेस्टिंग क्लासेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है। प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। कल रात को थोड़ा सा प्रैक्टिस सेट नहीं आ पाया था क्योंकि थोड़ा सा रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी मैं, तो आप सभी को प्रैक्टिस सेट आज रात को आठ बजे मिलेगा, उसके लिए आप सभी लोग तैयार रहिएगा। और साथ ही साथ पाँच बजे आपको हिंदी की क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है शाम को, तो उसके लिए भी आप बिल्कुल रेडी रहें। तो इसके लिए आप सभी लोग ऐसे ही इंटरेस्टिंग क्लासेस देखने के लिए studywithaim को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है, क्योंकि देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं, तो आप स्किप मत कीजिएगा। बहुत सारे जो व्यूअर है वो यहाँ से लाभ उठा रहे हैं इन क्लासेस का, और आप भी यहाँ से लाभ उठाएँ और इन क्लासेस को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। आप कमेंट करके बताइएगा ये क्लास आपको कैसी लग रही है आज की। और आउट ऑफ फिफ्टी यानी कि इसमें फिफ्टी क्वेश्चन का सेट आपको दिया जाता है, आउट ऑफ फिफ्टी अपना स्कोर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि के लिए निम्न में से कौन सा सही है? तो देखिए ग्यारहवीं जो पंचवर्षीय योजना थी तो उसके लिए सही ईयर बताना है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, एक अप्रैल 2007 से 31 मार्च 2012 तक ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना चली थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बीकानेर नहर किस नदी से निकाली गई है? बीकानेर नहर जो है ये निकाली गई है सतलज नदी से, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गवीश का संधि विच्छेद है। तो देखिए गवीश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, जल्दी से बताएं आप सभी लोग। गवीश का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? गोधन ईश, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो देखिए भारतीय संविधान के अनुसार संघ की जो कार्यपालिका शक्तियां होती हैं ये निहित होती है किसमें? राष्ट्रपति में, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस घाट की औसत ऊंचाई सॉरी औसत चौड़ाई ज़्यादा है? तो कौन सा ऐसा घाट है जिसकी औसत चौड़ाई ज़्यादा है? तो ये घाट हो जाएगा आपका पूर्वी घाट, जिसकी औसत चौड़ाई ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन है, बरमूडा द्वीप किस महासागर में स्थित है? बरमूडा द्वीप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये स्थित है आपके किस महासागर में? उत्तर पश्चिम अटलांटिक महासागर में, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और द्वीपों से अक्सर क्वेश्चन पूछा जा पूछे जाते हैं आयोग के द्वारा। आपसे विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है ये पूछा गया था आपके अपर पीसीएस के प्रीलिम्स के एग्जाम में, तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ukpsc के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस देश पर जर्मनी के आक्रमण से द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ? तो देखिए किस देश पर जर्मनी के आक्रमण से द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पोलैंड, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन है आपका, अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम को समाप्त करने वाली पेरिस की संधि कहाँ संपन्न हुई थी? तो देखिए कब संपन्न हुई थी ये बताना है। अमेरिका के स्वतंत्र संग्राम को समाप्त करने वाली पेरिस की संधि कब संपन्न हुई थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1783, 1783 में ये संधि संपन्न हुई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्न में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो देखिए सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी वो किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्रीट की सभ्यता से, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन किस स्थान पर हुआ था? तो देखिए अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन हुआ था वर्ष 1919 में, और कहाँ पर ये सम्मेलन हुआ था? ये हुआ था आपके दिल्ली में, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हर क्वेश्चन का आप सभी लोग राइट आंसर लगाएंगे कमेंट सेक्शन में, काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन है, आप सभी लोग सॉल्व कीजिए इस सेट को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में लोकनायक की पदवी के साथ कौन संबंधित है? तो देखिए लोकनायक की पदवी से कौन सम्मानित किए गए हैं? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण जो हैं ये भारत में लोकनायक की पदवी के साथ संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, I T C Z का पूर्ण रूप क्या है? I T C Z का फुल फॉर्म हो जाएगा inter tropical conservation zone, option C यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, एन आई एस का पूर्ण रूप है। तो देखिए एन आई एस इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? एन आई एस का फुल फॉर्म होता है नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेशन शेयर नहीं किया है, जल्दी से आप सभी लोग मिलकर शेयर कर दीजिए। और अगला क्वेश्चन देखें, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषाएँ बाद में जोड़ी गई थी? तो देखिए भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में बाद में जोड़ी गई थी सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। तो यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसके लिए एक मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है? तो देखिए भारतीय महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है ये किसके लिए, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा लोक लेखा समिति के लिए। लोक लेखा समिति के लिए एक मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पे आपका। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए? तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य समाविष्ट किए गए यानी कि जोड़े गए कब? वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखें, भारत में सिलिकॉन घाटी स्थित है। तो भारत में सिलिकॉन घाटी जो है ये कहाँ पर स्थित है? बेंगलुरु में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में कौन सा देश सबसे बड़ी औपनिवेशिक शक्ति के रूप में उभरा? तो देखिए कौन सा ये देश था जो कि उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में सबसे बड़े औपनिवेशिक शक्ति के रूप में उभरा? ये देश है आपका ब्रिटेन। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सी ईस्वी में कलकत्ता और आगरा के बीच प्रथम टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी? तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपका क्वेश्चन है, आपको राइट आंसर आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1853। ये कौन सा ईयर था आपका? 1853 का ईयर था जब कलकत्ता और आगरा के बीच प्रथम टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी। अगला क्वेश्चन देखें, किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जीवा नहीं बल्कि मन है? तो ये जो कथन है ये कहा था किसने?
महात्मा गांधी ने कहा था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्या कहा था? स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा नहीं बल्कि मन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नाना साहेब के नाम से कौन प्रसिद्ध था? नाना साहेब के नाम से प्रसिद्ध था इनमें से कौन? जल्दी से आंसर कीजिए जिन लोगों को आंसर आ रहा है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर मैं बता देती हूँ, जिन्हें नहीं आ रहा है बालाजी बाजीराव राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सूफी आदेशों को किस नाम से जाना गया? सूफी जो आदेश थे इनको जाना गया किस नामों से? सिलसिला नाम से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर का साम्राज्य कितने सूबों में विभक्त था? देखिए अकबर का जो साम्राज्य था ये कितने सूबों में? ये विभक्त था बारह सूबों में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहूदियों के धार्मिक ग्रंथ का नाम क्या है? तो यहूदियों का जो धार्मिक ग्रंथ होता है इसका नाम है तोराह। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और लास्ट क्वेश्चन देखें सेशन का, आप सभी लोग अपना स्कोर भी कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। आउट ऑफ फिफ्टी आपने कितना स्कोर किया है आज के इस सेट में। और लास्ट क्वेश्चन देखिए, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के जो खंडर हैं वो निम्नांकित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? तो देखिए हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के जो खंडर हैं ये किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? देखिए यहाँ पे आपके सरस्वती, झेलम, व्यास ऑप्शन में दिया हुआ है, तो इनमें से किसी नदी के तट पर नहीं पाए जाते हैं, तो आपका ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? जिन लोगों को आंसर आ रहा है कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। जिन्हें नहीं आता है तो आपको कमेंट के माध्यम में करेक्ट आंसर बता दूंगी, आप कोशिश कीजिएगा इसका राइट आंसर लगाने की। तो ओके गाइज, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।